नमस्कार दोस्तों, मैं अनिल कुमार Infoshiksha Channel में आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के अपने लेक्चर में हम डिस्कस करने जा रहे हैं 12 October 2022 के Current Affairs के 10 फटाफट पॉइंट पे, जो कि एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों। तो आइए समय को न गंवाते हुए हम स्टार्ट करते हैं पहले पॉइंट को। डी वाई चंद्रचूड़ यानी कि जिनका पूरा नाम है धनंजय यशवंत चंद्रचूड़, भारत के 50वें CJI होंगे। 9 नवंबर को संभवतः ये अपना कार्यभार ग्रहण करेंगे। दोस्तों, इनका नॉमिनेशन यू यू ललित जो कि 49वें CJI हैं, इन्होंने अपने उत्तराधिकारी के रूप में इनका नाम नामित किया है। तो दोस्तों आइए नेक्स्ट पॉइंट पे चर्चा करते हैं। कर्नाटक सरकार ने ओला उबर रैपिडो को 12 October से ओवर चार्जिंग के आरोप में ऑटो सेवाएं बंद करने का आदेश दिया है। तो आइए दोस्तों नेक्स्ट पॉइंट पे चर्चा करते हैं। प्रधानमंत्री ने उज्जैन में महाकालेश्वर मंदिर में श्री महाकाल परिसर का उद्घाटन किया है। तो दोस्तों उज्जैन कहाँ पे है? एमपी में यानी कि मध्य प्रदेश में है। आइए नेक्स्ट पॉइंट पे चर्चा करते हैं। IMF यानी कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड ने भारत के 2022-23 के सकल घरेलू उत्पाद के अनुमान को 6.8% तक घटाया है। सकल घरेलू उत्पाद यानी कि जीडीपी, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट। असमानता सूचकांक में नार्वे 161 देशों में सबसे ऊपर है दोस्तों, यानी कि पहले स्थान पे है, और भारत इसी कड़ी में 126वें स्थान पे है। Next point, Red Bull driver Max Verstappen ने 2022 Formula One Champianship जीत ली है दोस्तों। नेक्स्ट पॉइंट है, गृह मंत्री अमित शाह ने सीताब दियारा में जयप्रकाश नारायण की 13 फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया है। तो दोस्तों सीताब दियारा कहाँ पे है? ये बिहार में है। तो आइए नेक्स्ट पॉइंट पे चर्चा करते हैं। संयुक्त राष्ट्र विश्व भू स्थानिक सूचना कांग्रेस 10 से 14 October तक हैदराबाद में आयोजित की जा रही है। Next point, Kalinga stadium Bhubaneswar.
तो दोस्तों भुवनेश्वर किसकी राजधानी है? उड़ीसा राज्य की राजधानी है। तो कलिंग स्टेडियम भुवनेश्वर में फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप का उद्घाटन हुआ है। भारत पहले ही मैच में अमेरिका से जीरो आठ से हार गया है दोस्तों। इसी के साथ दोस्तों हमारे जो है आज Current Affairs के जो है समाप्त होते हैं। दोस्तों वीडियो आपको जो है कैसा लगा आप कमेंट करके हमको जो है ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए और इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, जिससे हमारा मनोबल बढ़ता रहे और मैं आपके लिए अच्छे अच्छे वीडियो बना के जो है देता रहूं और आपके जो है मकसद पूरे होते रहें।